चलो। <clears throat> यहाँ पे एक देखो ये 2021 में भी आया था और यहाँ पे आया था। एक cylindrical conductor है जिसकी radius R है और plot of the magnetic field B with the distance from the centre, correct graph. मतलब एक कंडक्टिंग सिलेंडर है ये, ये वाली जो चीज है वो एक सिलेंडर है और इसमें करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, इस टाइप से करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है प्यारे बच्चों। तो अगर ये करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है तो मैं एक्सिस से इंफिनिटी को जाऊंगा डिस्टेंस आर पे, तो मुझे मैग्नेटिक फील्ड कैसे वेरी करेगा उसका प्लॉट। ऑब्वियसली अगर सॉलिड सिलेंडर है, ये सॉलिड सिलेंडर है जिसमें करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है, तो ये एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है और सभी को याद होगा, सब लोग इसको करवाते हैं। तो बाहर में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इसके नेचर पे डिपेंड नहीं करता, होलो है, सॉलिड है, इनफाइनाइट वायर है। तो बाहर में अगर P पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड देखोगे, जो कि ये एक्सिस है, डिस्टेंस R है, जो कि R is greater than, इसकी radius कैपिटल R है, तो R is greater than capital R, मतलब बाहर में। तो बाहर में जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो होती है म्यू नॉट आई और 2 पाई आर, इनफाइनाइट वायर के इक्वल होती है। तो मैं आर यहाँ कैपिटल आर नहीं लिखूंगा, स्मॉल आर लिखूंगा, ठीक है। मतलब बाहर में जो है वन अपन आर का कर्व आएगा, इक्विलेटरल हाइपरबोला या रेक्टेंगुलर हाइपरबोला इसको बोलते हैं। और अगर सरफेस पे बात करोगे यहाँ पे तो स्मॉल आर कैपिटल आर के इक्वल हो जाएगा और यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड मैक्सिमम होता है और वो आ जाएगा mu naught I that is 2 pi capital R. But जो कहानी अंदर में बच्चों को भूल जाता है, बहुत सारे बच्चों को भूल जाता है ये, तो अंदर में यहाँ पर जब आओगे तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड अगर याद नहीं है तो डायरेक्ट एम्पियर लॉ लगा के डिराइव कर लो। अंदर में मैग्नेटिक फील्ड बी की वैल्यू होती है वो है mu naught I small R और 2 पाई कैपिटल आर का square, R is less than capital R, मतलब इन साइड आ गए आप ये। तो अंदर में जो मैग्नेटिक फील्ड है प्यारे बच्चों वो बाकी सारे कांस्टेंट है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर के, मतलब स्ट्रेट लाइन आएगा। एक्सिस से चलोगे तो स्ट्रेट लाइन जैसे जैसे एक्सिस से डिस्टेंस बढ़ाओगे मैग्नीट्यूड उसका बढ़ेगा, मैक्सिमम होगा, फिर रेक्टेंगुलर हाइपरबोला घटता गया, घटते घटते अप्रोच टू इन्फिनिटी पे जीरो अप्रोच कर जाएगा। और एक्सिस पर अगर बात करोगे, इस पर्टिकुलर एक्सिस पर, इस एक्सिस पर बात करोगे r is equal to zero पे, तो मैग्नेटिक फील्ड जीरो आएगा, मतलब ग्राफ ओरिजिन से ही स्टार्ट होगा और स्ट्रेट लाइन बढ़ेगा और घटते घटते रेक्टेंगुलर हाइपरबोला आ जाएगा। ये तो बिल्कुल गलत है, एक्सिस से कांस्टेंट है, ये भी अंदर में तो जीरो बता रहा है, होलो सिलेंडर का है और ये बढ़ रहा है लेकिन इन्फिनि बाहर में जाके कांस्टेंट हो गया, जो कि गलत है, और ये थर्ड ऑप्शन सही है।